हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका mysirg.com के इस चैनल पे और मैं हूं आपका दोस्त इंस्ट्रक्टर Saurabh Shukla. आप लोग देख रहे हैं एसक्यूएल की सीरीज़ और आज हम लोगों को देखना है जॉइन के बारे में। ये काफ़ी पॉपुलर टॉपिक है और कई सारे स्टूडेंट्स को ये बड़ा परेशान भी करता है। तो आइए देखते हैं क्या है जॉइन। इसके पहले अगर आपने सीरीज़ की पूरी प्लेलिस्ट को नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है और साथ ही नोट्स और Assignments के लिए भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएगा, चेक कर लीजिएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पर जॉइन क्या होता है। तो सबसे पहले तो जॉइन करने का मतलब ये है कि हम दो या दो से ज़्यादा टेबल्स को जॉइन करके रिजल्ट डिस्प्ले करते हैं। तो जब हम सेलेक्ट क्वेरी लगाते हैं तो सेलेक्ट क्वेरी में हम जॉइन का इस्तेमाल करते हैं और ये जॉइन भी कई वैरायटी के हो सकते हैं। तो SQL joins are used to combine rows from two or more than two tables based on related column between them. Column related होना चाहिए दोनों टेबल्स में, तब जाके उनको ज्वाइन किया जा सकता है। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैंने एक टेबल ली कोर्स, और कोर्स के अंदर है course ID, course name, duration in months and इसी तरीके से बैच टेबल है हमारे पास जिसमें बैच आईडी है, देन कोर्स आईडी है, स्टार्ट डेट है, टाइम है, डेज है, साइज है, साइज ऑफ द बैच है। तो two tables are connected via course ID. आप जानते हैं ये जो कोर्स आईडी है ये कोर्स टेबल में प्राइमरी की का काम करेगी और ये जो बैच टेबल है इसके अंदर कोर्स आईडी फॉरेन की का काम करेगी। तो पहले तो आपको ये दोनों टेबल्स बनानी होंगी। इस टेबल्स को बनाने के लिए बैच टेबल में ये प्राइमरी की और ये फॉरेन की बनाना पड़ेगा। अब ये दो टेबल्स बन गई। इसके बाद अब हम देखते हैं टाइप्स ऑफ जॉइंस, कितने तरह के जॉइंस होते हैं। तो सबसे पहला होता है INNER जॉइन, जिसको आप सिंपली जॉइन भी बोलते हैं, यानी बाय डिफ़ॉल्ट जॉइन बोलने का मतलब INNER जॉइन होता है। तो जब हम INNER जॉइन की बात करते हैं तो इसका मतलब ये है कि जो पहला टेबल है उसको टेबल वन बोल दीजिए, दू-, दूसरा टेबल है उसको टेबल टू बोल दीजिए, और टेबल वन और टेबल टू के बीच में INNER जॉइन लगाने का मतलब है आप उसके कॉमन एलिमेंट्स को ही देख रहे हैं। तो it returns records that have matching values in both the tables. एक बार ज़रा मैं इस पे क्वेरी आपको लगा के बताता हूँ। तो ये हमारा MySQL है और इसके अंदर आप देख सकते हैं कि ये दोनों टेबल्स आपके सामने कुछ डमी डेटा मैंने इसके अंदर स्टोर करके रखा हुआ है। आप देख सकते हो बैच टेबल के अंदर चार रोज़ हैं और इनके अंदर, अ, कोर्स आईडी फॉरेन की है। तो देखिए कोर्स टेबल के अंदर नीचे जो कोर्स टेबल दिया हुआ है उसके अंदर सेवन कोर्सेज हैं और सेवन कोर्सेज ये अलग-अलग कोर्स नेम दिए हुए हैं, ड्यूरेशन दी हुई है। अब ये जो कोर्स आईडी है वन से लेके सेवन तक है। तो हम देख रहे हैं कि बैच टेबल में पहला बैच स्टार्ट होता है और उस बैच, वो बैच जो है वो किस कोर्स को बिलोंग करता है, तो यहाँ पे कोर्स आईडी वन लिखा हुआ है, that means वो C-Language का बैच है। फिर दूसरा जो बैच है वो C++ का बैच है, तीसरा बैच भी C-Language का है और चौथा बैच जो है वो Python का बैच है। इस तरीके से हमारे पास ये दोनों टेबल्स हैं। अब दोनों टेबल में कोर्स आईडी एक कॉमन कॉलम है। अब इस पर मैं एक क्वेरी लगाता हूँ। इसमें मान लीजिए कि हम बैच को टेबल वन बोल रहे हैं और कोर्स को टेबल टू बोल रहे हैं। आप इसका रिवर्स भी करके देख सकते हैं, हालांकि दोनों से रिजल्ट सेम ही आने वाला है क्योंकि जो नेचर है INNER जॉइन का उसमें दोनों के कॉमन एलिमेंट्स आते हैं। तो चलिए देखते हैं। यहाँ पे सबसे पहले सेलेक्ट क्वेरी हम लिखते हैं, सेलेक्ट इसके बाद स्टार। अगर मैं सारे कॉलम्स देखना चाह रहा हूँ तो स्टार्ट, और अगर आप पर्टिकुलर कॉलम देखना चाह रहे हैं तो आप कॉलम के नाम भी लिख सकते हैं। तो मैं स्टार लिख रहा हूँ फिलहाल, then from, और फिर मैंने लिखा बैच, ये यानी कि मैं बैच टेबल से रोज़ ले रहा हूँ, तो कायदे से बैच टेबल की सारी रोज़ आनी चाहिए। लेकिन इसके बाद मैं लिख रहा हूँ INNER जॉइन, INNER जॉइन, आप केवल जॉइन भी लिख सकते हैं, INNER जॉइन, और फिर किसके साथ जॉइन कर रहे हैं आप, तो उस टेबल का नाम लिखिए, that is course. उसके बाद आप बताइए ऑन किस कॉलम के ऊपर ये जॉइन लग रहा है, किस कॉलम, कौन सा कॉलम है इसमें जो कॉमन है, तो हम लोग लिखेंगे ऑन, और दोनों टेबल्स के नाम बैच और कोर्स हैं, तो क्योंकि कोर्स आईडी ये नाम दोनों में है, तो अभी आप कौन से कोर्स आईडी की बात कर रहे हैं। अगर मैं सिंपली लिखता हूँ कोर्स आईडी तो ये नहीं पता चलेगा कि वो कोर्स आईडी कौन से टेबल वाला कोर्स आईडी है, इसलिए मैं लिखने वाला हूँ बैच डॉट कोर्स आईडी, ये मैंने लिखा, और equal to course, course table के अंदर जो कोर्स आईडी है। हो सकता है दोनों में कॉलम के नाम अलग अलग होते, कोई दिक्कत नहीं है, पर ये हमने स्पेसिफाई कर दिया कि कौन से टेबल का कौन सा कॉलम, और बस इतने पर हमने एंटर कर दिया। आप यहाँ देख सकते हैं काफ़ी सारे कॉलम्स हो गए हैं एक्चुअल में, तो ये इस तरीके से दिखाई दे रहा है। तो इसमें बैच आईडी है, कोर्स आईडी है, स्टार्ट डेट है, टाइम है, ठीक है, काफ़ी सारी चीज़ें हैं। अब इसमें चार रोज़ आ रही हैं। चार रोज़ इसलिए आ रही हैं क्योंकि चार ही इसमें कॉमन है कोर्स आईडी के अकॉर्डिंग देखें तो, यानी कोर्सेज तो सेवन थे, है ना, कोर्स टेबल के अंदर सेवन कोर्सेज थे, लेकिन ये सारे तो नहीं आएंगे। क्यों नहीं आएंगे? क्योंकि हम INNER जॉइन लगा रहे हैं। INNER जॉइन में जो दोनों में कॉमन है वही आएगा, ठीक है। तो जो पहले वाले टेबल में भी है, जो दूसरे वाले टेबल में भी है, यानी कोर्स आईडी के बेसिस पे। तो कोर्स आईडी वन, टू और थ्री, आप देख सकते हैं कि बैच टेबल में कोर्स आईडी कौन कौन सा है, वन है, टू है, थ्री है, इसके अलावा और कोई सा नहीं है। और कोर्स टेबल के अंदर भी कोर्स आईडी वन है, टू है, थ्री है, ठीक है, बस ये तीन है।
वैसे तो कोर्स आईडी कोर्स टेबल में और भी हैं, लेकिन कॉमन ये तीन ही हैं जो दोनों टेबल्स में मिलेंगे। तो दोनों टेबल्स में कोर्स आईडी की वैल्यू सेम होनी चाहिए, तो कॉमन होनी चाहिए। तो फोर जैसे आप कोर्स आईडी देखो तो ये कोर्स टेबल में तो है लेकिन बैच टेबल में नहीं, इसलिए वो नहीं आएगा। जो कॉमन है वही वाले रोज आएंगे। ठीक है, आप इसमें सेलेक्टेड कॉलम्स भी दिखा सकते थे, यहाँ पे बहुत सारे कॉलम्स आ रहे हैं लेकिन सेलेक्टेड कॉलम्स भी दिखा सकते थे। चलिए, तो यहाँ पर हमने देखा कि INNER जॉइन है। आप हो सकता है कि टेबल वन को बाद में लिख लो, टेबल टू को पहले लिख लो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा INNER जॉइन में। चलिए, अब अगला है लेफ्ट जॉइन। लेफ्ट जॉइन का मतलब है जो पहले टेबल का नाम आपने लिखा हुआ है उसको टेबल वन बोल रहे हैं, उसके सारे रिकॉर्ड्स आएंगे, ठीक है, और जो कॉमन है वो भी आएगा, पर टेबल टू के वो रिकॉर्ड्स नहीं आएंगे जो टेबल वन में नहीं है। ठीक है, अब इसको हम फॉर्मली देखते हैं। Returns all the records from the left table, मतलब लेफ्ट टेबल के सारे ही रिकॉर्ड लाने हैं, ठीक है, and the matched records from the right table, और राइट वाला जो टेबल है उसके सिर्फ वही रिकॉर्ड्स दिखेंगे जो कि यहाँ मैच हो रहे हैं। तो इसके लिए भी हम लोग करके देखते हैं। तो मैंने लिखा सेम क्वेरी लिख रहा हूँ, सेलेक्ट स्टार फ्रॉम, पर इस बार मैं क्या करता हूँ, बैच की जगह पहले कोर्स लिख देता हूँ। ठीक है, ये लिख दिया मैंने कोर्स, और INNER जॉइन की जगह मैं क्या लगा रहा हूँ, लेफ्ट जॉइन, ठीक, और ये लगा रहा हूँ मैं बैच के साथ, ये बैच, ठीक, और बाकी तो फिर on batch dot course ID और कोर्स डॉट कोर्स आईडी ये बिल्कुल सेम है। तो इसका मतलब जो कोर्स टेबल है वो लेफ्ट वाला टेबल है, तो कोर्स टेबल के मुझे सारे रोज चाहिए। अब आप देखिए कोर्स टेबल के अंदर सेवन रोज हैं, तो मुझे ये सेवन चाहिए, ठीक है, और बैच टेबल के वही रोज आने चाहिए जो कि मैच हो रहे हैं, तो सारे ही तो मैच हो रहे हैं। तो देखिए सेवन रोज आ रही हैं। अब अगर सोचो मैंने इधर पे को टेबल वन टेबल टू को इंटरचेंज कर दिया होता, मतलब मैंने यहाँ पे करा होता बैच और यहाँ पे कर देता कोर्स, तो टेबल वन क्या है, टेबल वन है बैच, और बैच में तो चार ही रोज़ हैं, तो रिजल्ट में भी चार ही रोज़ आएंगे। ठीक है, ये चार रोज़ यहाँ पर आ रही हैं। चलिए, तो ये भी यहाँ पर हो गया। नेक्स्ट है राइट जॉइन, बिल्कुल सेम कॉन्सेप्ट है। अब राइट वाली टेबल यानी जो बाद में टेबल लिख रहे हैं उसके लिए हो रहा है, तो बाद में जो टेबल लिख रहे हैं उसके सारे रिकॉर्ड्स आने चाहिए और पहली वाली टेबल के बस मैच्ड रिकॉर्ड्स आने चाहिए। तो इसको भी करके देख लेते हैं। अब जैसे ये लेफ्ट जॉइन लिखा हुआ था, पर इसमें मैं राइट जॉइन लिख देता हूँ, ठीक है, राइट ज्वाइन लिख देता हूँ। तो अभी जो राइट वाला टेबल है that is course, तो कोर्स के सारे रिकॉर्ड्स आएंगे, मतलब सेवन। तो ये देख सकते हैं आप सारे रिकॉर्ड्स आ रहे हैं। और जो बैच है उसके केवल मैच्ड रिकॉर्ड आएंगे, क्योंकि राइट ज्वाइन किया हुआ है आपने, तो बैच टेबल के केवल मैच्ड रिकॉर्ड्स। चलो इसको एक बार फिर चलाते हैं। ये टेबल काफ़ी बड़ा दिख रहा है हमको, तो यहाँ पर हम लोग अगर ऐसा करें कि सिर्फ दो ही कॉलम दिखाएं, एक तो मैं बैच टेबल के अंदर जो बैच आईडी है ये देखना चाहता हूँ, और कोर्स टेबल के अंदर जो कोर्स आईडी है, या बैच टेबल के अंदर ही, बैच टेबल के अंदर ही कोर्स आईडी भी है, उसको देखना चाहता हूँ। And let's say course name, तो कोर्स टेबल के अंदर से मिलेगा course name, course underscore name. बस इतने कॉलम में देखना चाहता हूँ, तो तीन ही कॉलम्स मुझे यहाँ पर दिखाई देंगे। आप देख सकते हैं क्योंकि लेफ्ट में मैंने लिखा था बैच टेबल और राइट में मैंने लिखा हुआ है कोर्स टेबल, तो लेफ्ट वाला है बैच और राइट वाला है कोर्स। ठीक है, अब इसमें बैच आईडी वन टू थ्री फोर ये चारों आ रहा है, है ना, और बाकी की वैल्यूज नल क्यों आ रही है? देखिए बैच टेबल की सारे रिकॉर्ड्स आए ये ज़रूरी नहीं है क्योंकि वो लेफ्ट में है, पर राइट में है कोर्स टेबल, तो कोर्स के तो सारे रिकॉर्ड्स आने चाहिए, जो मैच हो रहे हैं वो भी, जो मैच नहीं हो रहे हैं वो भी। तो अब आप इसमें एक कॉलम और बढ़ा लो तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आ जाएगा। एक कॉलम मैं और बढ़ा रहा हूँ यहाँ पे। अभी जो हमने कोर्स आईडी को डिस्प्ले किया है वो बैच टेबल वाले कोर्स आईडी को डिस्प्ले किया है। अब मैं कोर्स टेबल के कोर्स आईडी को डिस्प्ले करूँगा, तब आपको फ़र्क समझ में आ जाएगा। देखिए ये जो कोर्स आईडी है ना, ये कोर्स टेबल का है, और ये जो कोर्स आईडी है ये बैच टेबल का है। तो राइट वाला जो टेबल है कोर्स, उसके तो सारे रिकॉर्ड्स आ रहे हैं, देखिए सारे रिकॉर्ड्स आ रहे हैं, लेकिन लेफ्ट वाला टेबल है उसके अंदर के सारे रिकॉर्ड्स नहीं आ पाएंगे।
जो मैच हो रहे हैं ऑब्वियसली बैच टेबल के चारों रिकॉर्ड्स मैच हो रहे हैं, तो वो चारों रिकॉर्ड्स तो आ रहे हैं, लेकिन कोर्स के लिए और भी रिकॉर्ड्स थे जो मैच नहीं भी हो रहे थे। यस, ये तो मैच नहीं भी हो रहे थे, ये वो वाले हैं। इसका मतलब वो रिकॉर्ड्स जो मैच नहीं हो रहे हैं पर दूसरे वाले टेबल में है, यानी कोर्स टेबल में, वो भी आएंगे, ठीक, और जो मैच हो रहे हैं दोनों में वो भी आएंगे, ठीक है ना। इसलिए इसमें तो सारे आ गए, कोर्स टेबल के तो सारे आ गए, पर बैच टेबल के केवल कौन से रिकॉर्ड्स आए जो मैच हुए, हालांकि मैच सारे ही हो रहे हैं, ठीक है। तो ये जो बचे हुए हैं ना, इसकी जगह पर इन कॉलम्स में नल वैल्यू शो होगी। समझ में आ रहा है? तो राइट वाले टेबल के सारे रिकॉर्ड्स और जो दोनों टेबल्स में मैच हो रहे हैं वो वाले रिकॉर्ड्स, तो इस तरीके से ये इतने रिकॉर्ड्स यहां पर दिखाई दे रहे हैं। I hope it is clear. चलो अब हम लोग देखते हैं अगला, that is full join. Full join actual में थ्योरेटिकली हम पढ़ लेते हैं, पर प्रैक्टिकली फुल ज्वाइन सपोर्ट नहीं करता है MySQL। तो फुल ज्वाइन क्या है? जब हम दोनों टेबल्स को ज्वाइन करें तो दोनों के कॉमन एलिमेंट्स भी आएंगे एक बार, और दोनों के अनकॉमन एलिमेंट्स भी आएंगे, पहले टेबल के भी और दूसरे टेबल के भी सारे रिकॉर्ड्स इंक्लूड होंगे। तो returns all the records when there is a match in either left और राइट टेबल, ठीक है। तो ये हम लोग MySQL में वर्क नहीं करता है, पर हाँ दूसरे और डीबी में सॉफ्टवेयर में कई जगह वर्क करता है, तो आप वहाँ चला के देख सकते हो। तो theoretically it is there but practically it is not possible, ठीक है। है ये आउटर ज्वाइन ही, जो पहला हमने पढ़ा था वो INNER ज्वाइन था, और बाकी लेफ्ट ज्वाइन, राइट ज्वाइन और फुल ज्वाइन ये सब आउटर ज्वाइन कहलाते हैं, ठीक है। तो एक होता है सेल्फ ज्वाइन। अभी हम दो टेबल्स के बीच में ज्वाइन लगा रहे हैं, अगर हम दूसरा टेबल भी वही सेम ले लें, मतलब दोनों टेबल सेम ही रहे, तो वो हो जाता है सेल्फ ज्वाइन, ठीक है। सेल्फ ज्वाइन भी हम लगा सकते हैं। तो इस तरीके से हम लिखेंगे। मैं एक बार लिख के बता देता हूँ, जैसे मैं कोर्स के ऊपर लगा के दिखा देता हूँ, है ना। तो सेलेक्ट स्टार फ्रॉम कोर्स, ठीक है। अब यहाँ पर आपने सारे कॉलम ले लिए हैं, कोर्स के ऊपर लगा रहे हैं। कोर्स में कितनी चीज़ें थी? तीन चीज़ें थी, है ना। कोर्स आईडी था, कोर्स नेम था, और क्या था, ड्यूरेशन इन मंथ्स, तीन चीज़ें थी। अब हमने यहाँ पे लिखा सेलेक्ट स्टार फ्रॉम कोर्स, और इसको हमें ज्वाइन करना है तो हम लोग सिंपली लिखते हैं फ्रॉम, सॉरी फ्रॉम, फ्रॉम तो लिख दिया कोर्स, कोर्स इस टेबल का नाम कर देता हूँ मैं टी वन। ये देखो एक तरह से हम इस क्वेरी में कोर्स को टी वन नाम से भी पहचानेंगे, तो टी वन एक उसका ऑल्टरनेटिव नेम हमने बना लिया है। तो select star from course T one और फिर कॉमा लगा के लिख दीजिए, दूसरा है, दूसरा भी कोर्स टी टू, इसको टी टू बोलेंगे, ठीक है। अब वेयर के साथ कुछ कंडीशन लगाना चाहें तो आप लगा सकते हैं, जैसे अभी कोई कंडीशन नहीं लगाता, फिर मैं बाद में कंडीशन लगा के बताऊंगा क्योंकि अब काफ़ी सारे इसमें रिकॉर्ड्स आ जाएंगे। तब आप सोचिए कि मैं दोनों को ज्वाइन किया, ये सेल्फ ज्वाइन किया हुआ है, तो कोर्स को कोर्स टेबल से ज्वाइन किया, तो सेवन रोज थी, सेवन रिकॉर्ड्स थे ना, तो अब यहाँ पर कितने रिकॉर्ड्स आ जाएंगे आप देखिए, seven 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 seven, forty nine records आ जाएंगे, ठीक है, फोर्टी नाइन रिकॉर्ड्स यहाँ पर आ रहे हैं, ठीक। अब आप यानी दोनों टेबल को आप अलग अलग लिख दीजिए, सेम सेम कॉपी कर लीजिए, सेवन रिकॉर्ड्स इसमें भी है, सेवन रिकॉर्ड्स इसमें भी है, क्योंकि दोनों सेम है। तो इसका पहला रिकॉर्ड इसके पहले रिकॉर्ड से मैच होगा, एक रो वो बन जाएगी, पहला रिकॉर्ड दूसरे रिकॉर्ड के साथ मैच होगा, एक रो वो बन जाएगी, ठीक है। तो आपने क्या किया, हर एक रिकॉर्ड पहले टेबल की, हर एक रिकॉर्ड दूसरे टेबल की से मैप हो रही है, तो हर एक जब बाकी सबसे मैप हो रही है तो हमारे पास कितने कॉम्बिनेशंस बन जाएंगे, 49 बन जाएंगे, सेवन इंटू सेवन। अब इसमें अगर कुछ कंडीशन आप लगा देते, जैसे मैं लगा रहा हूँ वेयर, मैंने कहा T one dot course I D, course I D is smaller than T one नहीं लिखा मैंने, टी लिख दिया, T one, T two dot course I D. अब यहाँ पे क्या कह रहा हूँ, सिर्फ वही रिकॉर्ड्स दिखाओ। अब वैसे तो 49 रिकॉर्ड्स बन रहे हैं, पर 49 में से वो रिकॉर्ड्स दिखाओ सिर्फ जिसमें पहले वाले टेबल का कोर्स आईडी छोटा हो दूसरे वाले टेबल के कोर्स आईडी। तो पहले वाले टेबल का अगर कोर्स आईडी है वन, तो वो दूसरे वाले टेबल का कोर्स आईडी two three four five six seven, ये छः रिकॉर्ड्स मैच होंगे। फिर जब पहले टेबल का कोर्स आईडी होगा टू, तो दूसरे टेबल के कोर्स आईडी three four five six seven ये मैच होंगे इस तरीके से। तो नंबर ऑफ रिकॉर्ड्स थोड़े कम हो जाएंगे। तो आप देख सकते हो पहले वाले टेबल का कोर्स आईडी वन है, तो दूसरे वाले टेबल के कोर्स आईडी 2 3 4 5 6 7 है। पहले वाले टेबल का कोर्स आईडी 2 है तो दूसरे वाले टेबल का कोर्स आईडी 3 से लेके 7 तक है। ऐसे करते हुए पहले वाले टेबल का कोर्स आईडी अगर 3 है तो उससे बड़ा कोर्स आईडी होना चाहिए दूसरे वाले टेबल में। दोनों टेबल सेम है, बट आप उसको दो कॉपीज मानते हुए समझिए। तो ये कहलाता है सेल्फ ज्वाइन। आई थिंक अब आपको ज्वाइन का मतलब समझ में आ गया है। दो टेबल्स है, दोनों के टेबल्स को कंबाइन करते हुए हमें दिखाना है और कंबाइन करने के लिए पहले टेबल की कौन सी रो दूसरे टेबल की कौन सी रो के साथ मैप होके एक सिंगल टेबल में दिखाई देगी, वो हम लोग तय कर रहे होते हैं ज्वाइन की मदद से। तो आई होप अब आपको ये समझ में आ गया है और इतना ही है, ज्वाइन सिंपल है, थोड़ी सी प्रैक्टिस इसकी ज़रूर करनी पड़ेगी, तो असाइनमेंट में देता हूँ इसके लिए। और अगर वीडियो पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ आप इसको लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट देकर बताइए और सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, thank you, good bye.